नमस्कार साथियों, हंसवाहिनी के यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। साथियों, सभी विद्यार्थियों को, सभी मेरे प्यारे विद्यार्थियों को मातृ दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। यानी आप लोग जानते होंगे साथियों, आज मातृ दिवस है और मैं आप लोगों को ये बता देना चाहता हूँ कि अपन माता के बारे में कितना गुणगान करें, है ना। किसी ने कहा है कि मैं माँ के बारे में क्या लिखूँ, है ना, मैं माँ के बारे में क्या लिखूँ जिसने, है ना, खुद मुझे लिख दिया है। तो हम माँ के बारे में जितनी ही ज़्यादा क्या की जा की जाए, यानी प्रशंसा की जाए, उतनी ही क्या है, कम है मित्रों। तो मेरे कहने का तात्पर्य यह है साथियों, माँ की महिमा ही अपरंपार है। खुद भगवान अपनी माँ की प्रशंसा नहीं कर सके हैं तो हम तो है क्या। और ये भी देखो, यानी खुद भगवान को भी, है ना, किसी माँ के यहाँ जन्म लेना होता है, तो माँ की महिमा अपरंपार है। और मैं यानी अपने भारत देश की, यानी पूरे विश्व की जगत जननी माँ, चाहे वो कोई भी माँ हो, सभी को मैं एक बार हृदय से नमन करता हूँ। ठीक है मित्रों, अब उसके बाद अपन यानी आज के अपने मुद्दे पर आते हैं और हम नवीनतम सम-सामयिकी पढ़ रहे हैं और उसमें आज बड़े ही अच्छे अच्छे रोचक तथ्य है आप सब लोगों के लिए आने वाले हैं, तो लगातार आप लोग बने रहिए और जो ये जो कक्षा है आप इसको अंत तक जरूर देखें। और चलते हैं फिर अपने इस पर पर। और सबसे पहले हमारा पहला प्रश्न है कि हाल ही में विश्व प्रवासी पक्षी दिवस कब मनाया गया। अब हमें बताना है इनमें से किस तारीख को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया गया। तो आपको याद रखना है साथियों, ये जो विश्व प्रवासी पक्षी दिवस है ये 9 मई को मनाया गया। कब? 9 मई को, ठीक है। और एक बात ये भी याद रख लेनी है कि ये जो है ना, मतलब क्यों मनाया जाता है, पक्षियों का संरक्षण के लिए। किसके लिए? पक्षियों का संरक्षण के लिए। और पक्षियों का जो आवास होता है ना, उनको भी सुरक्षित रखने के लिए और उसके प्रति जागरूकता फैलाने का लिए, फैलाने के लिए दिन ये दिवस मनाया जाता है। दूसरी देखो महत्वपूर्ण बात क्या है कि ये दिवस कोई फिक्स है ना 9 तारीख को नहीं मनाया जाता, तो बल्कि यानी 9 मई को भी ये कोई फिक्स तारीख नहीं है इसकी, बल्कि क्या होता है कि ये प्रतिवर्ष, ध्यान से सुन ले, बहुत अच्छी बात है, प्रतिवर्ष ये मनाया जाता है। यानी कि एक तो होता है मई का दूसरा शनिवार, एक होता है अक्टूबर का दूसरा शनिवार, यानी मई व अक्टूबर, मई व अक्टूबर का दूसरा शनिवार, ठीक है। प्रतिवर्ष मई व अक्टूबर के दूसरे शनिवार को ये मनाया जाता है। तो आप लोग सब जानते होंगे कल 9 मई था और 9 मई को क्या किया, 9 मई को शनिवार था तो शनिवार को ये मनाया गया, मई का शनिवार। और अक्टूबर का शनिवार की अगर आप लोग बात करोगे तो वो भी महत्वपूर्ण है, दस, दस अक्टूबर को आएगा, तो वो भी अगर आप लोग एडवांस में याद रखना चाहो तो रख लेना। तो ये दो वर्ष में दो बार मनाया जाता है क्या, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण ये बात मैंने आप लोगों को बताई है, ठीक है।
अब मित्रों हम आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे। एक आप लोग जाते जाते ये तो ज़रूर बताइएगा कि इसकी थीम क्या है। तो वर्ड्स ध्यान देना भाई, इसकी थीम है वर्ड्स कनेक्ट our world, ठीक है, words connect our world, words connect our world, ठीक है, ये इसकी क्या है, थीम है। अब मित्रों बात ये दिवस वाली आई है तो आप लोगों को ध्यान रख लेना है कि आ, मैंने आप लोगों को बताया कि दिवस को याद करने के लिए एक अच्छा तरीका है कि आप महीने में जितने भी दिवस आते हैं उनको एक साथ याद करो। तो सबसे पहले मित्रों एक आया था, तो एक को हमने क्या, कौन सा दिवस मनाया, विश्व श्रमिक दिवस। उसके बाद दो मई आई तो दो मई को हमने क्या मनाया, वर्ल्ड ट्यूना डे। उसके बाद तीन मई आई, तीन मई को क्या मनाया, प्रेस स्वतंत्रता स्वतंत्रता डे। उसके बाद चार मई आई है ना, उसके बाद क्या आई, चार मई, चार मई को हमने मनाया अग्निशमन डे। क्या मनाया, अग्निशमन डे। उसके बाद मित्रों पाँच मई आई तो पाँच मई को मैंने आप लोगों को दो बताया था, एक तो हाथ है ना, पाँच मई को एक तो हाथ स्वच्छता है ना डे हो गया, और एक वर्ल्ड अस्थमा डे है ना, अस्थमा डे मतलब अस्थमा दिवस हो गया। और दूसरा अगर अपन बात करें किसकी, छः मई का कोई है नहीं, सात मई की, तो सात मई को ध्यान रख लेना विश्व एथलेटिक दिवस। कौन सा, सात मई को विश्व एथलेटिक्स दिवस। अब आठ मई की बात करें किसकी, आठ मई की, तो विश्व विश्व थैलेसीमिया दिवस, एक तो वो रोग की बात हमने की थी, और एक होता है वर्ल्ड रेड क्रॉस डे, कब, आठ मई को, तो दो है, है ना। अब अगर बात करें नौ मई की तो बात कर चुके हैं विश्व प्रवासी दिवस, मई व अक्टूबर के दूसरे शनिवार को। इस प्रकार याद कर लोगे बार बार तो कोई दिक्कत है नहीं। चलो शुरू करते हैं अपन मित्रों अगले प्रश्न का, है ना, दिवस से संबंधित हो गया। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य, हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रवासी राहत, प्रवासी राहत, ध्यान देना भाई, मित्र ऐप लॉन्च किया है। यानी प्रवासी राहत मित्र ऐप लॉन्च करने वाली कौन सी राज्य सरकार है, तो हमें इसका उत्तर देना है। हमारा सीधा सीधा उत्तर हो जाता है मित्रों इसका उत्तर प्रदेश। कौन सा, उत्तर प्रदेश। और एक चीज़ ध्यान रख लेना, सॉरी ये मध्य प्रदेश है, उत्तर प्रदेश उत्तर आएगा इसका, उत्तर क्या आएगा, उत्तर प्रदेश, ठीक है। अब देखो अपन उत्तर प्रदेश की बात करते हैं तो मैंने आप लोगों को काफ़ी चीज़ें बता रखी है उत्तर प्रदेश के बारे में। उत्तर प्रदेश जियो टेक किचन शुरू करने वाला क्या है, है ना, भारत का पहला राज्य है जियो टेक किचन, है ना, आपको मैंने आपको अच्छी तरह से बताया है। उसके बाद मैंने ये भी बता रखा है कि वर्चुअल अदालतों में सुनवाई करने वाला, है ना, है ना, ऑनलाइन सुनवाई करने वाला, जन सुनवाई करने वाला ये क्या है, राज्य है। तो ये बात भी मैंने आपको उत्तर प्रदेश के बारे में बता रखी है। और उत्तर प्रदेश के बारे में खूब सारी बात आप जानते हो। उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ है, गवर्नर आनंदीबेन पटेल है। उसके बाद हमने बात की राजधानी लखनऊ है, गोमती नदी के किनारे है। लखनऊ से सांसद कौन है, हमारे गृह मंत्री राजनाथ सिंह है। और मैंने ये भी बात आप लोगों को बता रखी है कि उत्तर प्रदेश के जो पशु है राजकीय वो बारहसिंगा है, पक्षी सारस या क्रौंच है, और पलास यहाँ का वृक्ष है, और ना पलास पुष्प हो गया, और एक हो गया इसका वृक्ष अशोक, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण बातें मैंने आप लोगों को पहले से ही बता रखी है और आपको इस प्रकार याद करना है, चीज़ों को जोड़ना सीख जाओ और फिर धीरे धीरे सारी चीज़ें याद हो जाएगी। आप प्रश्न नंबर तीन की ओर बढ़ते हैं कि हाल ही में कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए नए मार्ग का उद्घाटन किसने किया है? मतलब उद्घाटन करने वाले व्यक्ति का आपको नाम बताना है, यानी कोई भी इनमें से है, राजनाथ सिंह हो सकते हैं, नरेंद्र मोदी हो सकते हैं, पीयूष गोयल हो सकते हैं, अमित शाह हो सकते हैं। तो सबसे पहले हमें ये ध्यान रख लेना मित्रों कि यहाँ कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए नए राजमार्ग का उद्घाटन किया गया, ये किसने किया है? तो इसका उत्तर आपको आएगा राजनाथ सिंह। इसका उत्तर क्या आएगा? राजनाथ सिंह। और जब राजनाथ सिंह की मैंने आप लोगों को बताया बात करेंगे तो हम क्या कर सकते हैं, हम ये बात कर सकते हैं कि राजनाथ सिंह वर्तमान में भारत के क्या है, रक्षा मंत्री है। कौन से मंत्री है? रक्षा मंत्री है। नरेंद्र मोदी पीएम प्रधानमंत्री हो गए। पीयूष गोयल मैंने आपको लोगों को बता रखा है कि रेल मंत्री है, क्या है? रेल मंत्री है। और अमित शाह आप सब लोग जानते हो गृह मंत्री है अपने, होम मिनिस्टर। तो ठीक है, ये सारी बातें मैंने आप लोगों को बताई है जो कि बड़ी ही महत्वपूर्ण है। अब देखो, अब हम इससे भी आगे मैं आप लोगों को एक चीज़ और बता देता हूँ कि ये जो हाल ही में कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए एक नया मार्ग का उद्घाटन किया है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, है ना। ये जैसे एलओसी के पास से लगभग यहाँ से जाते हैं तो 80 किलोमीटर सड़क का रास्ता है, ये 80 किलोमीटर सड़क का ध्यान देना भी नया बनाया गया है और इसका उद्घाटन राजनाथ सिंह ने किया है। और राजनाथ सिंह के बारे में एक चीज़ याद रख लेना, तेजस में उड़ान करने वाले, तेजस में उड़ान करने वाले पहले रक्षा मंत्री है। तेजस जो लड़ाकू विमान है उसकी उड़ान है ना करने वाले ये पहले रक्षा मंत्री है, ठीक है। अब देखो, अब अपन बात करेंगे किसकी, यानी इससे संबंधित और क्या तथ्य हो सकते हैं। एक चीज मैं आप लोगों को बता देता हूं कि ये जो मार्ग है लिपुलेख दर्रा से लेकर कैलाश मानसरोवर तक है, और ये अगर कोई कैलाश मानसरोवर की यात्रा करता है इस मार्ग से तो चौरासी प्रतिशत हिस्सा अब है ना भारत यानी इंडिया के लैंड पर चलेंगे लोग, मतलब भूमि पर जाएंगे, और फिर बचा हुआ सोलह प्रतिशत भाग चीन से होते हुए जाता है कैलाश मानसरोवर को, ठीक है। अब अपन अगले प्रश्न की बात करते हैं कि हाल ही में भारत का कौन सा राज्य अफ्रीकन अफ्रीकन स्वाइन फीवर से प्रभावित हुआ है? केरल, असम, नागालैंड और मणिपुर। इनमें से हमें किसी का उत्तर देना है। तो मित्रों यानी अफ्रीकन स्वाइन फीवर ये क्या है? ये सूअरों में होने वाला एक रोग है, ठीक है। और ये किस राज्य में पाया गया है? असम में पाया गया है। किस राज्य में? असम में पाया गया है। और ध्यान देना, इस असम में इसकी वजह से 2500 सुअर की क्या हो गई है, 2500 सुअरों की क्या होती है, पिक की क्या हो गई है, मौत हो गई है, ठीक है, इस रोग से। और कहते हैं ये जो रोग है ना, ये भी कहाँ से आया है? चाइना से आया है, चाइना से, ठीक है। और उधर पहले आप लोग जानते हो हम उसकी त्रासदी है ना एक तरीके से भुगत रहे हैं, कौन से, कोरोना की, ठीक है। तो ये जो रोग सूअरों में फैल रहा है, तो बड़ा ही मैंने आप लोगों को एक अलग से तथ्य बता दिया है कि अफ्रीकन स्वाइन फीवर ये किस राज्य में सबसे ज़्यादा प्रभावित है, तो ये असम प्रभावित हुआ है, ये ध्यान रखना, ठीक है।
अब देखो असम की बात आप लोग कर रहे हो तो ये भी महत्वपूर्ण है। असम के बारे में तो आप जानते ही हो, राजधानी कौन सी है, दिसपुर है ना। मुख्यमंत्री की बात हम कर चुके हैं, सर्वानंद सोनोवाल, ठीक है। अब चलते हैं अपन प्रश्न नंबर अपने किस पर, हाँ धनवंतरी योजना की भी बात एक प्रश्न आपसे पूछा गया था, वो भी असम से ही है। अब प्रश्न नंबर अपना अगला, और अगला प्रश्न हमारा कौन सा है, अगला प्रश्न है कि हाल ही में वर्ल्ड बैंक ने किस देश को चालीस चार सौ मिलियन डॉलर के ऋण की मंजूरी दी है? कितने डॉलर ऋण की? चार सौ मिलियन डॉलर ऋण की मंजूरी दी है। किस बैंक ने दी है, अब ये देखना है, यानी मतलब किस बैंक ने दी है, वर्ल्ड बैंक ने, और किस देश को दी है ना, देश का नाम है, किस देश को दी है। तो भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान। तो मित्रों इसका उत्तर होगा अफगानिस्तान। इसका उत्तर क्या होगा? अफगानिस्तान। अफगानिस्तान को इस प्रकार की सहायता दी गई है किसके द्वारा? वर्ल्ड बैंक के द्वारा, ठीक है। अब बात आती है वर्ल्ड बैंक की, तो आप वर्ल्ड बैंक के बारे में क्या जानते हो? ये अच्छी तरह से जानते होंगे कि वर्ल्ड बैंक की जो है ना, वर्ल्ड बैंक का जो हेड क्वार्टर है वो कहाँ पर है? वाशिंगटन डीसी है, हमने बात कर चुके हैं पहले भी इसका, ठीक है। और अमेरिका की राजधानी भी है। और ये अगर इसके प्रेसिडेंट की बात करें, यानी किसके प्रेसिडेंट की, वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट की, तो डेविड मालपस हो जाएगा, डेविड मालपस, ठीक है। और साथ में जो बात अफगानिस्तान की आई है तो ये भी महत्वपूर्ण है। अफगानिस्तान की राजधानी आप सब लोग जानते हो कौन सी, काबुल हो जाएगी। और जब हम इसकी बात करेंगे यहाँ के गवर्नर की, अगर अपन बात कर सकते हैं, सॉरी राष्ट्रपति की बात कर सकते हैं, तो वह है अशरफ गनी। राष्ट्रपति कौन है अफगानिस्तान का? अशरफ गनी, ठीक है, महत्वपूर्ण है भाई अशरफ गनी, ठीक है। ये यहाँ का क्या है, राष्ट्रपति है। तो ये इससे संबंधित तथ्य थे। एक और हमने हमारे पड़ोसी जो मुल्क है उसके बारे में हमने चर्चा की है। अब अपन बात करते हैं यानी अपने अगले प्रश्न पर। प्रश्न नंबर छह है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने दसवीं कक्षा के छात्रों को बिना परीक्षा पदोन्नत करने की घोषणा कर दी है? साथियों आप लोग जानते होंगे यानी पूरा भारतवर्ष कोविड नाइन्टीन के प्रकोप से त्रस्त है, तो इसी में है ना स्कूलें, कॉलेज व कोचिंग सेंटरों की क्या है छुट्टियां चल रही है, आप सब लोग जानते हो। उसी की कड़ी के तहत हम है ना, मैं घर से बैठकर आपको पढ़ा रहा हूँ, आप अपने घर में पढ़ रहे हो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के तहत, वरना तो हम क्या होते ऑफलाइन पढ़ा रहे होते, आप भी पढ़ रहे होते। तो कहने का तात्पर्य ये हुआ कि दसवीं कक्षा की है ना कुछ कक्षाओं की परीक्षा नहीं हुई थी, यूनिवर्सिटियों वगैरह की परीक्षा नहीं हो रखी है, इस वजह से अब क्या हुआ है कि हरियाणा पंजाब सरकार ने, किस सरकार ने, पंजाब सरकार ने क्या किया है कि अपने जो राज्य के दसवीं कक्षा के छात्र थे उनको क्या कर दिया, क्रमोन्नत कर दिया एक तरीके से। पदोन्नत कहने का मतलब क्रमोन्नत ज़्यादा ठीक रहेगा, तो मतलब एक कक्षा से आगे यानी इनको सबको ग्यारहवीं में कर दिया गया है। तो ये मतलब एक तरीके से महत्वपूर्ण बिंदु है, कुछ विद्यार्थियों के लिए बड़ी राहत की खबर है और साथ में ये परख करना भी बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, लेकिन वो हो नहीं पाया। लेकिन फिर भी अब पंजाब की बात हम पहले से ही कर चुके हैं। पंजाब की बात करें, राजधानी कौन सी है, चंडीगढ़ है। यहाँ के सीएम कौन है, कैप्टन अमरिंदर सिंह है। ये बात हम पहले भी कर चुके हैं। अगर पंजाब के गवर्नर की बात आए तो आप लोग अच्छी तरह से बता सकते हो, क्योंकि पहले पढ़ के आ चुके हो, वीपी सिंह बदनौर है, ठीक है, वीरेंद्र पाल सिंह बदनौर, हम पहले से भी इसकी चर्चा कर चुके हैं, ठीक है, तो यह भी आपको याद होना चाहिए। और अब अपन बात करते हैं किसकी, अपने सात नंबर प्रश्न की। सात नंबर प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने पान मसाला पर एक साल का बैन लगा दिया है? यानी ऐसी कोई राज्य सरकार है जो क्या कर रही है, पान मसाला पर एक वर्ष के लिए पूर्ण बैन लगा दिया है, तो वह सरकार कौन सी हो जाएगी? वह सरकार होगी तीन नंबर, मतलब झारखंड। कौन सी होगी? झारखंड। और झारखंड के बारे में आप खूब जानकारी रखते होंगे। झारखंड की राजधानी कौन सी है? रांची है। अगर आपसे ये बात पूछ ले कि यहाँ के सीएम कौन है, तो हेमंत सोरेन है, हेमंत सोरेन है। और एक बात मैंने आपको ये भी बता रखी है यहाँ के राज्यपाल की, तो वो है द्रौपदी मुर्मू। कौन है? द्रौपदी मुर्मू है, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी। अब प्रश्न नंबर हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। ये तो आप समझ गए होंगे पान मसाला पर ना, गुटखा जर्दा पर क्या लगा रखी है, रोक लगा रखी है, क्योंकि इससे क्या होता है, एक तो रोग तो फैलता ही फैलता है, लेकिन वर्तमान में ये खाने के बाद लोग क्या करते हैं, पीक फैलाते रहते हैं जगह जगह ना, सार्वजनिक स्थलों पर या कहीं और, या इनके बहाने से लोग बाहर निकलते हैं, तो इस वजह से इन पर क्या लगा दिए और रोक लगा दी है, ठीक है। एक अच्छा कदम है स्वास्थ्य की दृष्टि से भी और वर्तमान स्वास्थ्य की भी दृष्टि से भी, है ना। अब देखो अपन बात करते हैं अपने एक और अगले महत्वपूर्ण प्रश्न की। अगला प्रश्न है अपना कि हाल ही में कोविड नाइन्टीन आपातकालीन प्रक्रियाओं के लिए आई आई ए आई आई बी ने किस देश को 500 मिलियन डॉलर का ऋण दिया है, है ना। ये बताना है कि हाल ही में कोविड नाइन्टीन आपातकालीन प्रक्रियाओं के लिए आई ए आई आई बी ने किस देश को 500 मिलियन डॉलर का ऋण दिया है, ठीक है। अब देखो, अब हमें इसका उत्तर देना है और इसके उत्तर ये अपने नीचे है, तो इनका उत्तर क्या है अभी हमें जानना है। सबसे पहले ऑप्शन में हमें यहाँ आया है कि किस, ये प्रश्न पूछा गया है कि किस देश को 50 बिलियन डॉलर का इसने क्या दिया है, ऋण दिया है। तो किस देश की बात आएगी तो फिर उत्तर कोई भी आ सकता है, किसी देश से जुड़ा हुआ। तो देखते हैं कौन सा उत्तर आएगा। अब देखो यहाँ सबसे पहले अपन बात करते हैं ऑप्शन की। विकल्प है अमेरिका, है ना। कोविड नाइन्टीन आपातकालीन प्रक्रियाओं के लिए ए आई आई बी ने किस देश को 500 मिलियन डॉलर का ऋण दिया है? तो अमेरिका, श्रीलंका, पाकिस्तान, भारत। मित्रों इस प्रश्न का उत्तर होगा अपना भारत, यानी कि ए आई आई बी ने ये जो राशि दी है, है ना, ऋण के रूप में किसको दी है? भारत को दी है, ठीक है। अब बात आती है ए आई आई बी क्या है, तो मित्रों ए आई आई बी की फुल फॉर्म हो गई Asian Infrastructure Investment Bank, Asian Infrastructure Investment Bank, ठीक है। और अगर बात करें इसकी स्थापना, है ना, 2016 में हुई थी और इसका जो मुख्यालय वो बीजिंग में है, चीन में, है ना। और जिल लिकुन इसके वर्तमान में प्रेसिडेंट है, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी भारत को दी है, तो इसलिए अपने लिए और महत्वपूर्ण हो जाता है। अब बात करेंगे मित्रों प्रश्न नंबर हम अगले की, अगला प्रश्न कौन सा है कि हाल ही में विशाखापट्टनम गैस त्रासदी में किस गैस का रिसाव हुआ है? ठीक है, विशाखापट्टनम गैस त्रासदी में किस गैस का रिसाव हुआ है? तो देखो यहाँ गैस की बात करनी है हमें, helium gas, sulphur dioxide, methyl isocyanide gas व स्टायर, देखो स्टायरीन गैस। ध्यान देना भाई, इस प्रश्न का अपना सबसे महत्वपूर्ण उत्तर आएगा स्टायरीन गैस। कौन सा उत्तर आएगा? Styrene gas. तो ये इसका उत्तर हो जाएगा कौन सा? स्टायरीन गैस, ठीक है। तो मित्रों आप लोग जानते होंगे बीते दिन है ना, इसमें यानी कि एक दो दिन पहले असम सॉरी विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में क्या हुआ है कि एक गैस का क्या हो गया, रिसाव हो गया। इस गैस के रिसाव की वजह से है ना, ये थोड़ा सा आपको थोड़ा सा ध्यान देना है कि इस गैस के रिसाव की वजह से कुछ लोगों की जान भी चली गई है। लगभग ग्यारह लोग हैं ये इसकी भेंट चढ़ चुके हैं और खूब सारे लोग हैं जो भर्ती हैं, पाँच सौ के आसपास लोग हैं वहाँ भर्ती है, क्योंकि जहरीली गैस होती है, गैस तो कुछ इस प्रकार ही प्रभाव डालती हैं, आप सब लोग जानते होंगे। और मैंने आप लोगों को बताया है कि एक आप पहले भी इस गैस का नाम चर्चा में है ना आप सुन चुके होंगे, मिथाइल आइसोसाइनेट। ये गैस आपको याद होगा, भोपाल गैस त्रासदी, अच्छी तरह से आपको याद होगा, भोपाल गैस त्रासदी जो हुई थी है ना, वहीं पर कुछ इसी प्रकार है ना गैस का रिसाव हुआ था। उस गैस का नाम है मिथाइल आइसोसाइनेट। इससे भी बहुत ज़्यादा लोगों की जान गई थी। और ये जो गैस है, ये बात कहाँ की है? विशाखापत्तनम की है। और विशाखापत्तनम तुम सब लोग जानते हो कहाँ पर है, आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। तो ये भी महत्वपूर्ण तथ्य है। और एक चीज़ और याद कर लेना, अगर इससे संबंधित प्रश्न आए तो भारत का सबसे गहरा बंदरगाह भी है विशाखापत्तनम, ठीक है, भारत का सबसे गहरा बंदरगाह भी है। और भोपाल में उन्नीस सौ चौरासी में गैस का रिसाव हुआ था ना, एलजी प्लांट था ये अभी वर्तमान में, उसी में ये गैस का रिसाव हुआ। इस वजह से क्या हुआ वहाँ है ना, इस प्रकार के लोगों में श्वास की तकलीफ, उल्टी, इस प्रकार की चीज़ें आई। लोग है ना खड़े खड़े ही अचानक गिरने लगे और अचानक पुलिस का महकमा जो आपातकालीन महकमा है वो सारा का सारा हरकत में आया है ना। सरकार की थोड़ी चुस्ती की वजह से क्या हुआ, कुछ बड़े हादसे नहीं हुए। अगर थोड़ी सी देरी होती तो बहुत सारे लोगों की जान भी जा सकती थी। तो मित्रों ये हमने बात की है आज के हमारे प्रश्नों की। अब आपके लिए आज का प्रश्न क्या है कि हाल ही में मुस्तफ़ा अल कदीमी किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? मतलब आपको इस प्रश्न का उत्तर देना है कि ये जो मुस्तफ़ा अल कदीमी है किस देश के नए प्रधानमंत्री, ईरान के हैं या इराक के हैं या बांग्लादेश के हैं या जापान के? इराक, ईरान, बांग्लादेश या जापान, इन चारों में से किसी एक के होंगे। और जब आप लोगों को पता भी चल जाए कि ये किस देश के प्रधानमंत्री है तो आप उस देश के बारे में कुछ संक्षिप्त जानकारियां हैं वो लिख देना मित्रों, क्योंकि जो चीज़ आप लिख डालते हो वो कभी आप भूलोगे नहीं, वो आपके दिमाग पर लिखी जाती हैं जिसे कोई भी नहीं मिटा सकता। और साथ साथ में मैं आपको एक चीज़ बोलता हूँ मित्रों, आप मॉर्निंग में है ना डेली जब उठते हो तो वहाँ पर आपके लिए आप अपने लिए एक टारगेट फिक्स किया करो और उस टारगेट पर पूरे दिन कार्य किया करो। अगर वो आप लोग पूरा कर लोगे तो निश्चित तौर पर आप बड़ा जीवन में बड़ा सा बड़ा टारगेट को क्या कर सकते हो, पूरा कर सकते हो। साथियों एक बार मैं पुनः यानी कि मेरी इस हंसवाहिनी की टीम, यानी आपकी इस हंसवाहिनी की टीम, यानी हम सब की इस ये हंसवाहिनी की टीम की तरफ से आप सब लोगों को, मेरे सभी चाहने वालों को और आपके आपके सभी चाहने वालों को मैं एक बार पुनः मातृ दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं और माताओं को मेरी तरफ से प्रणाम। जय हिंद, जय भारत और आज का दिन माताओं के नाम।